दोस्तों, अगर आप whatsapp का इस्तेमाल करते हैं तो आज की इस वीडियो के अंदर आपको whatsapp के न्यू फीचर सेटिंग के बारे में बताने वाला हूं और ये भी बताने वाला हूं कि कौन-कौन से फीचर whatsapp के अंदर ऐड किए गए हैं। वीडियो को कंप्लीट देखना फ्रेंड्स, आपको बहुत मज़ा आएगा और आपको बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा। वीडियो शुरू करने से पहले सभी से गुजारिश, अगर FeatureTech यूट्यूब चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो, वीडियो को एक लाइक जरूर करें। तो दोस्तों आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों जैसे आप यहाँ सामने देख सकते हैं, यहाँ पर ये मेरा whatsapp है। अगर आप यहाँ पर मैंने whatsapp को अपडेट किया है, उसके बाद यहाँ पर मैं whatsapp को ओपन करता हूँ, ठीक है। जैसे मैंने whatsapp को ओपन किया तो अब यहाँ पर आप देखेंगे कि whatsapp के अंदर बहुत सारे न्यू फीचर ऐड किए गए हैं। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले फीचर की बात करता हूँ। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको ये फीचर देखने को मिलता है, ठीक है। आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको इंट्रोड्यूसिंग कम्युनिटीज़ का ये ऑप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। अब आप इसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों अगर आप इसका इस्तेमाल करना चाहते हैं, इसकी सेटिंग करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं। अगर आप whatsapp पर ग्रुप क्रिएट करते हैं, जैसे आपने एक या दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्रुप बना लिए whatsapp के ऊपर, ठीक है। अब आपने whatsapp पर कोई भी मैसेज सेंड करना है, ठीक है, सेम मैसेज आपने दस ग्रुप के अंदर सेंड करना है तो आपको whatsapp पर एक एक ग्रुप ओपन करके सेंड करना पड़ता था, ठीक है। पर इसकी मदद के साथ अब आप whatsapp के दस ग्रुप्स के अंदर एक साथ मैसेज सेंड कर सकते हैं। वो कैसे करना है मैं आपको बता देता हूं। जैसे यहाँ पर है स्टार्ट योर कम्युनिटी, ठीक है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसका इंटरफेस कुछ इस तरीके का है। उसके बाद यहाँ पर गेट स्टार्ट का ऑप्शन है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर कम्युनिटी का नाम देना है, ठीक है। यहाँ पर मैं नाम कुछ भी दे देता हूँ, जैसे फीचर्स यहाँ पर मैंने नाम दिया है। उसके बाद गाइज यहाँ पर नीचे कम्युनिटी डिस्क्रिप्शन में आप यहाँ पर कुछ भी टाइप कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट करना है, ठीक है। यहाँ पर आप फोटो भी लगा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपने नेक्स्ट करना है, ठीक है। यहाँ पर मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर दे सकते हैं कि जो भी आपने यहाँ पर कम्युनिटी में जो ग्रुप क्रिएट किया है, ठीक है, आपको यहाँ पर एक ग्रुप मिलता है कम्युनिटी की तरफ से, ठीक है। यहाँ यहाँ पर ये ग्रुप मिल चुका है। अब यहाँ पर आपने क्या करना है, अगर आपने काफ़ी सारे ग्रुप बना के रखे हैं, अगर आप उन ग्रुप के एडमिन भी आप ही हो, ठीक है, ऐड एग्जिस्टिंग ग्रुप का ऑप्शन है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो मैंने दो ग्रुप यहाँ पर बनाए हैं वो यहाँ पर आ चुके हैं, ठीक है। अब मैं इन दोनों ग्रुप को यहाँ पर सिलेक्ट करता हूँ, उसके बाद नेक्स्ट कर देता हूँ। नीचे यहाँ पर नेक्स्ट किया मैंने, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ओके कर देना है, ठीक है। इतना करने के बाद यहाँ पर दे सकते हैं अब वेलकम टू द कम्युनिटी, ठीक है। इसको मैं यहाँ पर बैक कर देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने बैक किया, उसके बाद दे सकते हैं यहाँ पर आ चुका है फीचर्स का ये ऑप्शन आ चुका है, ठीक है। अब जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, जैसे मैं यहाँ पर मैं कोई भी मैसेज टाइप करता हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैंने मैसेज टाइप किया, ठीक है। यहाँ पर दो ग्रुप ऐड किए गए हैं। अब ये, ये मेरा मैसेज दोनों ग्रुप के अंदर एक साथ चला जाएगा, ठीक है।
दोनों ग्रुप के अंदर ये एक साथ चला जाएगा ये मैसेज, ठीक है। तो आप इस तरीके से इंट्रोड्यूसिंग कम्युनिटीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद गाइस जो whatsapp के अंदर जो दूसरा फीचर है वो भी बहुत ज़्यादा कमाल का फीचर है। जैसे आप यहाँ पर थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करते हैं, उसके बाद नीचे यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन आता है, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर प्राइवेसी का ऑप्शन है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर सबसे टॉप पर लास्ट सीन एंड ऑनलाइन का ऑप्शन है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं भी, यहाँ पर भी आपको काफ़ी सारी चेंजिंग देखने को मिलेगी, ठीक है। सबसे टॉप पर यहाँ पर एवरीवन है, माई कॉन्टैक्ट है, माई कॉन्टैक्ट एक्सपर्ट है, नोबडी है, एवरीवन है, सेम एज लास्ट सीन, ठीक है। यहाँ पर आप लास्ट सीन किसको दिखाना चाहते हैं वो यहाँ से आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप नहीं दिखाना चाहते हैं, किसी को भी लास्ट सीन नहीं दिखाना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर नो बॉडी सेलेक्ट कीजिए और नीचे यहाँ पर एवरीवन सेलेक्ट कीजिए, ठीक है। उसके बाद आपका लास्ट सीन किसी को भी शो नहीं होगा, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर मैंने आपको दो फीचर्स की सेटिंग बता दी है। जो तीसरा फीचर है वो भी बहुत ज़्यादा कमाल का फीचर है, ठीक है। जैसे यहाँ पर मैं किसी की भी चैट को ओपन करता हूँ, ओपन करने के बाद गाइज यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आ चुका है, इसके ऊपर क्लिक करना है तो नीचे यहाँ पर पूल का ऑप्शन आ जाता है, ठीक है। आप पूल के ऑप्शन की सेटिंग कैसे करते हैं, कैसे आप इसका इस्तेमाल करेंगे गाइज, जैसे आप ऑनलाइन वोटिंग तो आपने सुनी होगी, ठीक है, फेसबुक पर ऑनलाइन वोटिंग होती है, ऑनलाइन वेबसाइट की द्वारा भी ऑनलाइन वोटिंग होती है, ठीक है। तो अब ये whatsapp ने भी ये फीचर निकाला है। जैसे आप ट्विटर पर भी पूल का फीचर देखने को मिलता था, अब आपको whatsapp पर भी ये फीचर देखने को मिलेगा, ठीक है। इसका इस्तेमाल कैसे करना है, जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन डाल देना है, ठीक है। जैसे यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ हाउ टू यूज़, ठीक है। यहाँ पर मैंने क्वेश्चन डाल दिया है हाउ टू यूज़। उसके बाद यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ whatsapp, उसके बाद यहाँ पर टाइप करता हूँ इंस्टाग्राम, ठीक है। जैसे यहाँ पर आप यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। जैसे आप टाइप करते जाएंगे तो यहाँ पर ये ऑप्शन बढ़ते जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने तीन ऑप्शन डाल दिए हैं। उसके बाद यहाँ पर मैं सेंड कर देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं जैसे मैंने इसको यहाँ पर सेंड कर दिया है कि हाउ टू यूज़, आप क्या यूज़ करते हो, ठीक है, whatsapp, इंस्टाग्राम, फेसबुक, ठीक है। तो यहाँ पर ये वोटिंग है, ऑनलाइन वोटिंग है whatsapp की तरफ से। आप इसको जिसको भी सेंड करेंगे तो यहाँ पर ये आपको देखने को मिल जाएगा कि किस ऑप्शन के ऊपर ज़्यादा वोटिंग हुई है, ठीक है। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे इसके ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पर देख सकते हैं कि एक वोटिंग हो गई है, एक वोटिंग हो चुकी है मेरे द्वारा, ठीक है। अब यहाँ पर नीचे व्यू वोट का ऑप्शन है तो यहाँ पर आपको वोट देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो आप इसको whatsapp के ग्रुप में भी सेंड कर सकते हैं, ठीक है। और आप इसे व्हाट्सएप चैट पे भी इसे सेंड कर सकते हैं, अपने दोस्तों को सेंड कर सकते हैं, ठीक है। ऑनलाइन ही ये पूल हो जाएगी, ठीक है। तो गाइज ये तीन फीचर व्हाट्सएप ने निकाले हैं जो बहुत ज़्यादा कमाल के फीचर्स हैं। तो इस तरीके से आप इन तीनों फीचर्स की सेटिंग कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कैमरे का ऑप्शन भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, ठीक है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं, ठीक है, जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप कोई भी फ़ोटो खींचेंगे तो आप सीधे स्टेटस में लगा सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये फीचर भी आपको यहाँ पर व्हाट्सएप ने ही दिया है, ठीक है। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक जरूर कर देना। FeatureTech यूट्यूब चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कोई प्रॉब्लम आती है तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर आप कमेंट कर सकते हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। वीडियो देखने के लिए गाइज आप सभी का धन्यवाद।